बिसमलाइराह्मानियराहिम अस्सलाम लेकुम फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहें ब्रेट टावा पिज़ा जिसके लिए मैंने 100 ग्राम मौजलेला चीज लिए जिसे हमने ग्रेट कर लिया है पास्सेचे ब्रेट स्लाइसे आप चाहिए तो ब्राउन ब्रेट भी ले सकते हैं बटर लिया हम इसे एक से दो चमच यूस करेंगे वेजीटेबल्स में मैंने टामाटर प्यास शिमला मिर्श लिये और मसाले में मैंने ब्लैक पेपर सॉल्ट औरिगैनो चिली फ्लेक्स एंड पीजा सॉस लिया है आपके पास पीजा सॉस निया है तो आप टोमाटो के चब भी यूस कर सकते हैं अब हम इसकी फिलिंग तयार करते हैं हमने एक बावल लिया है अब हम इसमें हमारी वेजीटेबल्स दालेंगे टामाटर प्यास और शिमला मिर्च मॉजरेला चीज दालेंगे दो चमच बागी की चीज रख दीगे फिलिंग के उपर दालने के लिए अब हम इसमें दालेंगे रेच छिली फ्लेक्स औरिगेनो ब्लेक पेपर एंड सॉल्ट डालेंगे मिक्स करेंगे अब हम ब्रेट के उपर पीज़ा सॉस लबाएंगे हमने जो फिलिंग रेडी कीती हो दालेंगे इस तरीके से सब जगा अप्लाई करेंगे हमारा ग्रेट चीज डालेंगे और हमें चीज जादा ही रफना है चीज भर भर के डालिएंगा आप थोड़ा एरिगोनो और चिली फ्लेक्स डालेंगे यह मैंने दो चमच बटर डाला है अब हम इसमें ब्रेट डाल कर सेख लेंगे धीमियाच में उपर से लीट लगा देंगे यह हमारा ब्रेट पिज़ा रड़ी है अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे मैं तवा और पैन दोनों पर बता रही हो अगर आपके पास पैन आवे लेवल नहीं तो आप तवा पर भी बना सकते मैंने तवा पर ब्रेट पिज़ा लिया है अब हम इस पर एक लीड धाब देते हैं यह बंद कर रैड़ी है अब हम इसकी प्लेटिंग करते हैं लेखिए फ्रेंड कितने यं ह्मी लग रहे और यह खाने में भी बहुत ही यं लगते हैं अब हम इसे इस तरीके से कट करेंगे लेखिए फ्रेंड हम अमारे ब्रेट तवा पिज़ा कितने यं मिलग रहे है है आप ज़रूर घर में ट्राइ करें, इंशाल्ला बच्छे बहुत शौक से खाएंगे इसे, आप टुमैटो केचप के साथ इसे सफ करें, अल्ला हफीस जुमैंड़ के बच्से बचाँ